आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन है, sometimes when a vehicle is driven at a particular speed a rattling sound is heard, explain briefly why does this happen and give the name of the phenomena taking place. तो देखो, इसको समझने के लिए हमें पहले पता होना चाहिए इस फिनोमिना के बारे में। जो यहाँ फिनोमिना हो रहा है इसको हम बोलते हैं रेजोनेंस। ठीक है, अभी हम देखते हैं रेजोनेंस का मतलब क्या है और ये कब होता है, क्यों होता है। ठीक है, तो देखो हमारे पास यहाँ पे रैटलिंग साउंड प्रोड्यूस कौन करता है? रैटलिंग साउंड प्रोड्यूस करता है इंजन। ठीक है, बाय डिफॉल्ट इंजन यानी कि जो हमारे व्हीकल का पार्ट है या कोई भी पार्ट हमारे व्हीकल के अंदर या बाहर, हर चीज़ के पास एक नॉर्मल वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी होती है। हर चीज़ हल्का फुल्का वाइब्रेट करता रहता है नेचर में। ठीक है, और इसके पास एक नेचुरल फ्रीक्वेंसी होती है वाइब्रेशन की। ठीक है, तो ये हो गई इसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी। अगर नेचुरल फ्रीक्वेंसी इसके पास कुछ है, पर अगर मैं इसके साथ एक और फ्रीक्वेंसी ऐड कराने की कोशिश करूं जो कि इस व्हीकल की होगी। अब देखो बेसिकली व्हीकल जो है ये एक्सटर्नल फोर्स की तरह एक्ट कर रहा है। कंसीडर करो कि एक ऑब्जेक्ट जो है ये वाइब्रेट करता था, पर आप इसको एक्स्ट्रा फोर्स से वाइब्रेट कर रहे हो, और अगर आपका फोर्स जिस फ्रीक्वेंसी पे लग रहा है वही फ्रीक्वेंसी इसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी निकली, तो ये कंडीशन कहलाती है रेजोनेंस की। इस कंडीशन पे इस वाइब्रेशन का एम्पलीट्यूड बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ठीक है, इसी को रेजोनेंस बोलते हैं। तो इंजन तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी पे चल रहा था, पर आप किसी एक पर्टिकुलर स्पीड पे आ गए, तो speed is equal to frequency into lambda. अगर आप स्पीड को चेंज कर रहे हो तो आपको एक ना एक ऐसी फ्रीक्वेंसी, जब आप स्पीड बदलोगे ना तो फ्रीक्वेंसी बदलती है, याद रखना। ठीक है, तो अगर आप स्पीड बदल रहे हो और आपने धीरे धीरे कुछ ऐसा चेंज कर दिया कि इसकी फ्रीक्वेंसी चेंज हो गई व्हीकल की, और ये मैच कर गई इंजन के नेचुरल फ्रीक्वेंसी से, तो इंजन में क्या होगा, रेजोनेंस होगा, यानी कि इंजन का जो वाइब्रेशन है उसका एम्पलीट्यूड बढ़ जाएगा। और अगर इसका एम्पलीट्यूड काफ़ी ज़्यादा हो गया तो ये अपने आसपास वाले पार्ट्स को टक्कर मारेगा बार बार और हमें रैटलिंग का साउंड दिखाई सुनाई देगा। तो आप सबको क्लियर हो गया कि ऐसा क्यों होता है और ये फिनोमिना क्या कहलाता है। ठीक है, आई होप ये क्वेश्चन सबको समझ में आ गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।